नमस्कार दोस्तों, जय मां भद्रकाली, जय महाकाल। हमारे YouTube channel Prachin Mantra Rahasya में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, हमेशा की तरह ही आज भी हम आपके लिए लेके आए हैं अपने दुश्मन को पागल करने का बहुत ही चमत्कारी टोटका। जी हाँ दोस्तों, आज जो टोटका हम आपको बताने वाले हैं, इसके करते ही मात्र तीन घंटे के अंदर ही आपका दुश्मन पागलों की तरह मारा मारा फिरेगा, दीवारों में अपना सिर पटकने के लिए मजबूर हो जाएगा। ऐसा पावरफुल टोटका आज मैं आपको बताने जा रहा हूं। कैसा भी शत्रु हो, कितना भी बड़ा शत्रु हो, चाहे आपके परिवार का सदस्य हो, चाहे कोई बाहर का सदस्य हो, किसी भी व्यक्ति को आप तीन घंटे के अंदर ही इतनी बड़ी सजा दे सकते हैं कि वह पागलों की तरह सड़कों के ऊपर ठोकर खाता हुआ फिरेगा। जी हाँ दोस्तों, अपने दुश्मन को सजा देने का टोटका, उसको पागल करने का टोटका, उसको दर बदर की ठोकर खाने के लिए मजबूर करने वाला टोटका आज मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो दोस्तों, इस टोटके की संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक अवश्य देखिए। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले नीचे दिए बटन पर क्लिक करें और अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कि इस टोटके का इस्तेमाल आपने किस तरीके से करना है। इस टोटके को करने के लिए दोस्तों आपने शनिवार या फिर अमावस्या का दिन चुनना होगा। यह दो दिन चुनने के बाद दोस्तों आपने एक कोयला लेना है। जी हाँ दोस्तों, कोयला आपने चूल्हे से, भट्टी से या कहीं से भी ले लीजिएगा। अगर आप शमशान घाट से उठा के ले आए तो वह बहुत ही उत्तम होगा। उसका प्रभाव तीन घंटे में नहीं, आप कुछ मिनटों में भी देख सकते हैं। तो दोस्तों, आपने कोयला लेकर आना है और कोयला लेकर आने के बाद जब आप इस प्रकार से सफेद कागज के ऊपर अपने शत्रु का चित्र बनाएं तो अपने मन ही मन के अंदर आपने अपने शत्रु का स्मरण करना है, उसकी फोटो अपने हृदय के अंदर आपने जागृत करनी है और उसके बाद सफेद कागज के ऊपर इस कोयले की सहायता से आपने अपने शत्रु का चित्र यहां पर इस कोयले से बना लेना है। और उसके बाद दोस्तों इसके ऊपर आपने टोटल ग्यारह लाल मिर्च रखनी है। मिर्च डंडे वाली होनी चाहिए, साबुत होनी चाहिए, बिना डंडे वाली मिर्च आपने नहीं रखनी है। आपने ग्यारह लाल मिर्च लेनी है सूखी हुई डंडे वाली, और वह अपने शत्रु के फोटो के ऊपर आपने रख देनी है। रखने के बाद दोस्तों आपने क्या करना होगा कि आपने एक मंत्र का जाप करना है। मंत्र देखिए यहाँ पर हमने लिखा हुआ भी है, और अगर आप चाहें तो इस कागज के ऊपर यानी कि अपने शत्रु की फोटो के नीचे आप इस मंत्र को स्वयं भी लिख सकते हैं ताकि आपको जाप करने में आसानी हो। इस मंत्र का जाप दोस्तों आपने टोटल पाँच सौ बार या फिर एक हज़ार आठ बार, एक हज़ार आठ बार जाप करने से यह मंत्र सिद्ध हो जाता है, लेकिन कम से कम पाँच सौ इक्यावन बार जाप आपने अवश्य करना है। तो जैसी जाप की संख्या जो आपको सरल लगे वह आप कर सकते हैं। और जैसे ही आप 11 की 11 मिर्च अपने शत्रु के ऊपर रख दे तो आपने इस मंत्र का जाप शुरू कर देना है। मंत्र मैं आपको बोलकर भी बता देता हूं। मंत्र इस प्रकार है: ह्री मात से मन से ओम ओम, बस इतना ही मंत्र। दोस्तों, यह चार शब्दों वाला मंत्र आपके शत्रु को इतना प्रताड़ित कर देगा कि वह आपके परिवार को तो देखना बहुत दूर है, आपके परिवार के आसपास भी नहीं भटकेगा। अगर वह आपका कारोबारी है तो उसके ऊपर भी आप इस टोटके का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसे हमेशा हमेशा के लिए इतनी बड़ी सजा दे सकते हैं कि वह कभी भी आपको जीवन में परेशान ना करे। तो दोस्तों, यह बहुत ही पावरफुल टोटका है, अपने शत्रु को पागल बनाने का, अपने शत्रु को हमेशा के लिए अपने रास्ते से हटाने का टोटका। उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है कि जैसे ही आपके मंत्र जाप पूरे होते हैं, आपने इस कागज के अंदर ही उन मिर्चों को लपेट लेना है और लपेटने के बाद ऐसे स्थान में जाना है, एकांत स्थान में जाना है। या तो पीपल का वृक्ष एकांत में हो तो वहां पर जाइए, बेरी झाड़ी का वृक्ष हो तो उसके नीचे जाइए, अगर आंख का पौधा एकांत में हो तो उसके नीचे ले जाकर इस सारी की सारी सामग्री को आपने जला देना है। बस दोस्तों, जैसे ही वह सामग्री जलेगी, आपके दुश्मन में भी जो उसका सोचने की क्षमता होती है, जो उसके समझने की क्षमता होती है, उसके मस्तिष्क में उन मिर्चों का धुआं इस मंत्र के प्रभाव से इस प्रकार से बढ़ेगा कि वह अपने पागलपन से कभी भी बाहर नहीं आ पाएगा। तो दोस्तों, यह बहुत ही पावरफुल टोटका है जिसकी सहायता से आप अपने शत्रु को प्रताड़ित करके उसे पागल बना सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिखाए नंबरों से आप हमें संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो दोस्तों इसको लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों। जय मां भद्रकाली, जय महाकाल।